मेरे प्यारे भाई लोग, एक बार फिर से स्वागत है आप लोग का Nitesh Maths पे। देखो आज हम ना क्या पढ़ने वाले जी, CYCLIC QUADRILATERAL पढ़ने वाले हैं। देखो ये जो CYCLIC QUADRILATERAL है ना, बहुत शानदार चीज है। CYCLIC QUADRILATERAL से अपने पेपर में अक्सर सवाल आते रहते हैं भाई। मतलब एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल होता है जिसका चारों वर्टेक्स सर्कल पे लाई कर जाए, उसके बाद अनंतों सवाल पूछ दे। फिगर बहुत बड़ा होता है, जवाब बहुत छोटा होता है। जो आपके को-, दिमाग में अगर घुस गया तो बड़े सवाल का जवाब छोटे से छे-, छोटे सेकंड में आप ले आइएगा, ठीक है ना जी। तो मेरे हिसाब से आप पूरा का पूरा वीडियो देख रहे हैं और जैसे इससे पहले आपको हम क्या करवा दिए थे, alternatesegmenttheorem करवा दिए थे, उससे पहले सेंटर सरकमफ्रेंस वाला करवा दिए थे, आज हम CYCLIC QUADRILATERAL करवा देंगे। मतलब पेपर में जो जो सवाल आते हैं ना सारे आपको यहाँ से मिल जाएंगे और फिर आप क्या बन जाएंगे जी, इंस्पेक्टर। फिर आएगा मजा, फिर सोचेंगे भाई शुरुआत में क्यों नहीं मिला ये सब, जहां जहां हमें डाउट था गुरुजी वहीं वहीं वार कर रहे हैं और हमें बता रहे हैं, ठीक है ना। देखो आप अगर बहुत अच्छे से पढ़ोगे तो बहुत मजा आएगा, और वही चीज अगर मान लो छोड़ छोड़ के पढ़ोगे ना तो अगला पेपर देने जाओगे जा ये चीज नहीं पढ़े थे, यहाँ से सवाल है चलो इस बार पढ़ के जाएंगे, अगली बार फिर पेपर देने जाओगे तो लगेगा जा ये फिर छूट गया, फिर इस बार हमको वो पढ़ के आना चाहिए था। ऐसे नंबर ऑफ फेल्योर अटेम्प्ट्स बढ़ते, ये बढ़ता जाएगा, कॉन्फिडेंस घटता जाएगा। और इस उम्र में कॉन्फिडेंस घटना नहीं चाहिए। आप जिस एज में है ना, इस एज में अगर आपका कॉन्फिडेंस घटेगा तो आपके माता-पिता का भी उम्र धीरे-धीरे बढ़ रहा है, फिर उनको कॉन्फिडेंस कौन देगा, ठीक है ना। आप कॉन्फिडेंस अपना नहीं लूज करेंगे, आप हर जगह, आप हर चीज को एक जगह पर लेंगे, एक चैप्टर में जितने सारे कॉन्सेप्ट आते हैं आप कोशिश करेंगे आप उसको बार-बार पढ़ने का और उसको समझने का। अगर मान लो कभी-कभी कोई कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आता तो उसको बार-बार पढ़ लो ना। जैसे कोई चीज आप देखते हैं, अगर आपको कोई चीज टफ लग रहा है तो आप क्या करो, आप उसको बार-बार बनाओ, बार-बार बनाओ तो याद हो जाएगा। यार मैं तुम्हें क्या बताऊं, मैं खुद क्लास सेवन तक ना maths में काफी कमजोर था, सिक्स में तो maths में फेल भी किया था भाई, सेवेंथ में आके पहली बार maths में थोड़ा बहुत अच्छा अच्छा नंबर आना शुरू हुआ था, वो भी गुरुजी की कृपा से, होम ट्यूशन आके पढ़ाते थे। तो बताइए वैसा आदमी आके फिर पटना में जाके maths पढ़ाने लगा, हजारों बच्चों को पढ़ा के आए, फिर अपना सिलेक्शन लिया, तो फिर आपका क्यों नहीं हो सकता? आप भी पढ़ो, आपका भी हो जाएगा, ठीक है ना। देखो देखो दोस्त क्या है, एबीसीडी तुम्हारा एक CYCLIC QUADRILATERAL है। तो CYCLIC QUADRILATERAL का मैं पहले आपको कुछ एक प्रॉपर्टी बता दूं बेटा, मैं आपको पहले CYCLIC QUADRILATERAL का कुछ एक पहले आपको प्रॉपर्टी बता दूं। अभी देखो मैं इधर ले, अभी मैं उस सवाल को नहीं बना रहा, अभी मैं आपको कुछ एक प्रॉपर्टी बता दे रहा ताकि आप समझ पाए, आपको हर कुछ समझ में आए, ठीक है ना। देखो प्रॉपर्टी किसका बाबू, CYCLIC QUADRILATERAL का। देखिए CYCLIC QUADRILATERAL क्या होता है, एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके चारों वर्टेक्स किस पर लाई करे जी, सर्कल पे लाई करे। चलिए हम पहले एक प्यारा सा सर्कल बनाते हैं, रुक जाओ, हाँ हाँ सर अब बिजोड़ सर्कल बना। अब इसका मान लीजिए चार है, चार पॉइंट हम ऐसे ऐसे लाई करवा दे रहे हैं। अच्छा रुक जाओ, खूनी कलम लेते हैं, एक दो तीन और चार, ठीक है ना। अब आइए, अब इनको मैं ज्वाइन भी कर दूं, चलो।
देखो इनको भी ज्वाइन कर दिया और मैं इनको ज्वाइन कर दिया, ठीक है ना। अब आइए क्या क्या बनेगा बेटा अभी समझना आप। देखिए ए बी सी डी आपका क्या एक CYCLIC QUADRILATERAL है। देखो CYCLIC QUADRILATERAL ऐसा होता है, इसके चारों वर्टेक्स कहाँ लाई करेंगे, सर्कल पे। अगर एक को वर्टेक्स सर्कल पे लाई नहीं कर रहा है तो CYCLIC QUADRILATERAL नहीं होगा, ठीक है, ये बात आप याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पे बाबू पता है एंगल ए और एंगल सी का सब कितना होगा, 180 डिग्री होगा। देखो किसी भी क्वाड्रिलेटरल में साइक्लिक नहीं होता तो ऐसा नहीं होता, साइक्लिक नहीं होता तब तो कोई एंगल ही नहीं फॉलो करता, angle A plus angle B plus angle C plus angle D 360 होता, एक यही बात होता। लेकिन अगर CYCLIC QUADRILATERAL है तो अपोजिट एंगल का सम 180 डिग्री होगा। Angle A plus angle C का वैल्यू कितना होगा, 180 डिग्री होगा। चलिए जरा मैं देवानंद कलम का इस्तेमाल करूँ और एंगल बी और एंगल डी के बारे में सोचूं, बाबू यहाँ से angle B plus angle D भी कितना होगा, 180 डिग्री होगा। ये बात आप याद रखेंगे, इसको मैं प्रूफ नहीं कर रहा, इसको आप याद करके रखो, ठीक है ना। इसका प्रूफ बीच में सेंटर पे ला के ज्वाइन करेंगे हो जाएगा, बट वो लंबा है, छोड़ दो अभी। अब आओ जहां जहां आपको काम है, जिस प्रूफ से आप सीखेंगे मैं आपको जरूर सिखा दूंगा। अब आइए दोस्त, देखो मैं एक और बहुत मस्त प्रॉपर्टी यहाँ पे आता है, वो मैं आपको समझाना चाह रहा अभी। देखो अगर मैं ए बी को बढ़ाऊं, अगर मैं ए बी को बढ़ाऊं, अगर मैं ए बी को बढ़ाऊं, देखना यहाँ पे क्या बनेगा। यहाँ पे एक बाहर में कुछ एंगल बन रहा है, यहाँ पे बाहर में कुछ एंगल बन रहा है। आपको पता है वो क्या आएगा, ये एंगल, ये मान लो अगर ये ई पे है, यहाँ पे एंगल सी ई बी बराबर पता है एंगल डी के बराबर होगा। मतलब बाहर में जो एक्सटीरियर एंगल है ना वो अपोजिट एंगल के बराबर है। सर ऐसे कैसे? देखो बेटा अभी तुम्हें बताते हैं, अगर ये थीटा है, ये क्या होगा, 180 माइनस थीटा होगा, क्योंकि देखो दोनों का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा। जैसे मान लो अगर एक 30 है तो दूसरा कितना होगा, 180 माइनस 30 मतलब 150 होगा। अब बताओ ये एंगल बी और एंगल, देखो अंदर वाला एंगल ई इंटीरियर और एक्सटीरियर एंगल का हमेशा सम क्या होगा, 180 होगा। तो ये वाला एंगल क्या होगा, ये थीटा होगा, तभी तो इन सब का मिलकर वैल्यू 180 होगा। 180 माइनस थीटा में कितना जोड़ोगे जो 180 आएगा, क्यों? क्योंकि ये एक स्ट्रेट लाइन है, लीनियर पेयर के मदद से इंटीरियर और एक्सटीरियर एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री होगा। तो ये 180 माइनस थीटा, तो उसमें कितना जोड़ोगे जो 180 आएगा, तो थीटा जोड़ दोगे तो माइनस थीटा से प्लस थीटा कट जाएगा, मतलब बाहर वाला एंगल थीटा आ जाएगा। यस सर, और थीटा ही किसके बराबर है, एंगल डी के बराबर है। ये बात आप याद रखेंगे। अक्सर डायरेक्ट सवाल आता है, जैसे मान लो मैं क्यों बोलता ये सब आपको याद करने को, जैसे कभी-कभी आप देखते होंगे कोई भी ट्रायंगल में एक्सटीरियर एंगल बहुत काम आता है। एक्सटीरियर एंगल किसी ट्रायंगल का क्या होता है, वो क्या होता है, किसी भी ट्रायंगल अगर एक लाइन बढ़ा दोगे तो वो बाहर में एक्सटीरियर एंगल बनाएगा, वो अपने पास वाले को छोड़ के दो अपोजिट के सम के बराबर होता है, ठीक है ना। इसी प्रकार CYCLIC QUADRILATERAL में क्या होगा, अगर किसी लाइन को बढ़ाओगे तो वो अपने पास वाले को छोड़ के अपने अपोजिट के बराबर होता है। ये बात आप याद रखिएगा, ठीक है ना। अक्सर आता है दोस्त, इसलिए मैं आपको समझा दिया। आओ अब अब मैं सवाल पे आता, अब सवाल तब सब तो एकदम सवाल को क्या है, हर सवाल का जवाब मिल सकता।
आइए, गाना सुने हैं ना, नाइन्टीज का गाना सुनिए, आपका दिमाग पूरा बढ़ेगा। A B C D CYCLIC QUADRILATERAL है दोस्त, ए बी सी डी आपका एक क्या है, आपका CYCLIC QUADRILATERAL है और बी सी डायमीटर है। जरूर जब भी कोई CYCLIC QUADRILATERAL पढ़िएगा ना, इस लाइन को पढ़िए, क्या उसमें कोई डायमीटर भी दिया है क्या? अगर दिया तो उससे क्या होगा, और अगर ये नहीं पढ़ोगे ना तो पहले तुम एक फिगर बना लोगे, बाद में डायमीटर बनबे नहीं करेगा, फिर फिगर काट के फिर दोबारा फिगर बनाओगे। इसलिए हमेशा कोशिश करना जो डायमीटर वगैरह का भी जिक्र है कि उस बात को याद रखना है, ठीक है दोस्त। आइए अब हम क्या करते हैं, एक हम यहाँ पे सर्कल बनाते हैं, ये आ गया आपका सर्कल। चलिए थोड़ा मैं देवानंद कलम लूँ, बीसी जे डायमीटर, तो दोस्त पहले बीसी को बना लेते हैं। देखिए हम गाली नहीं दे रहे हैं बीसी, समझे, <laughs> हम बस बीसी लाइन बोल रहे हैं, मत बोलिए गुरुजी गाली दे रहे हैं आप। BC is diameter of the circle और एबीसीडी आपका CYCLIC QUADRILATERAL भी तो है ना। अभी एबीसीडी के बारे में भी तो जिक्र करना है। अब एबी को यहाँ, यहाँ कर देते हैं ना, क्या दिक्कत है, इसको मिला दो और इसको भी मिला दो, ठीक है ना। एबीसीडी करना है तो एक आपका सीक्वेंस बनना चाहिए, तो ए बी सी और यहाँ पे क्या आएगा बेटा, डी आएगा, ठीक है ना, जिसमें बी सी डायमीटर है। देखो डायमीटर है ना, जब भी डायमीटर देता है ना तो अपने दिमाग में एक ही चीज आता है भाई, angle in a semi circle is 90 degree. जब भी डायमीटर देना अपने दिमाग में एक ही बात है, angle in a semi circle is 90 degree. Sir गुरुजी अब क्या बोल गए जल्दी जल्दी। देखिए बाबू, अगर मान लीजिए आपका सेमी सर्कल है और अगर ये डायमीटर है, तो अगर डायमीटर से दो कॉर्ड अगर आपस में यहाँ ज्वाइन करोगे तो कितना एंगल बनाता है, 90 डिग्री बनाता है। ये बात सब आप याद रखेंगे। जैसे जैसे ये सब आता है ना दिमाग खट खट आना चाहिए ये सब बात। अब देखो एंगल डीबीसी, एंगल डीबीसी कौन है हो, डीबीसी, डी मतलब इसको ज्वाइन करना होगा ना डीबीसी के लिए। चलिए मैंने इसको ज्वाइन कर दिया बाबू। अब देखिए तो कौन वाला एंगल दिया हुआ है आपका, मैं खूनी कलम ले लूं, डीबीसी ये कितना दिया हुआ है बाबू, 29 डिग्री दिया हुआ है। ये कितना दिया है, 29। रुको मैं थोड़ा बड़ा लिख देता ताकि आपको ज्यादा समझ में। ये 29 डिग्री दिया हुआ, आपको कौन सा एंगल बताना है, बीएडी बताना है। कोई बड़ा चीज नहीं है, सबसे आसान है। देखो कैसे, ये 90 डिग्री होगा, बताओ ये 90 डिग्री होगा, होगा ना 90 डिग्री, क्यों? क्योंकि angle in semi circle 90 degree होता है। अब बताइए तो ये वाला एंगल क्या होगा? अब बोले गुरुजी अगर एक एंगल 90 है तो बाकी दोनों का सम भी 90 होगा, तभी तो 90 और 90 180 होगा। यस सर, समझो समझो, तुम तीनों को जोड़ के 180 पुरा दो, या तो मन में ही सोचो अगर एक 90 आ गया तो दोनों मिलकर 90 होगा, तभी तो 90 90 180 होगा। तो बताओ ये वाला एंगल क्या होगा, ये होगा 90 माइनस 29, ये कितना आ गया 90 मतलब 61 हो गया ना, चौ-, नौ एक दस। देखिए कभी कभी ना कंफ्यूजन हो जाता है, 61 डिग्री आ गया, मतलब बाबू ये एंगल कितना आ गया आपका 61 डिग्री। चलिए मैं यहाँ पे लिख दिया ये देवानंद कलम से। अब बताओ CYCLIC QUADRILATERAL में क्या होता है, अभी तुमको बताए थे ना, CYCLIC QUADRILATERAL में अपोजिट एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है। CYCLIC QUADRILATERAL में अपोजिट एंगल का सम क्या होता है, 180 डिग्री होता है। और CYCLIC QUADRILATERAL किसको कहते हैं, ऐसे क्वाड्रिलेटरल जिसके चारों वर्टेक्स कहाँ लाई करे जी, सर्कल पे लाई करे, सरकमफ्रेंस पे लाई करे। अब देखिए तो यहाँ से angle A plus angle C का वैल्यू कितना होगा बेटा, 180 डिग्री होगा। और एंगल ए का वैल्यू अपने को नहीं पता है तो 180 माइनस क्या 61, दैट इज 119 डिग्री हो गया, आपका आंसर आ गया। चलिए ऑप्शन बी। ठीक है दोस्त, चलो आगे बढ़ो अगले सवाल पे। अगला सवाल तुम्हारा बहुत आसान सवाल है। देखो किसी सर्कल में centre over A B is the diameter. चलो एक सर्कल है जिसमें ए बी डायमीटर है। आइए दोस्त मैं पहले एक सर्कल बनाता और उसमें ए बी डायमीटर भी बनाता। चलो रुक जाओ, सर्कल को थोड़ा प्यार से बनाना। हाँ, ये बना सर्कल सर। अब इसमें क्या है, ए बी डायमीटर है, तो ए बी डायमीटर भी बना ही लेते। बन गया ए बी डायमीटर भाई। अब नाम पता भी लिख ही दे रहा है, ए बी आपका क्या बन गया, डायमीटर बन गया। अब देखिए C D is a chord, C D एक कॉर्ड है सच डैट सी डी बराबर बी डी। अभी वो भूल जाओ, सी डी बराबर बी डी बोला है, angle A B C, C D is a chord. चलो ठीक है, पहले सी डी को कॉर्ड बनाते, क्या दिक्कत है पहले हम, अच्छा रुक जाओ, स्ट्रेट का स्ट्रेट बनाते ना तब ना मजा आएगा। यस सर, अब आएगा मजा सर। ऐसे ही सर फिगर अच्छा अच्छा बनाइए ना, खूब मजा आता है। देखिए ये आपका क्या आ गया, सी डी कॉर्ड आ गया। अब मैं सबको ज्वाइन कर दे रहा, कहीं ना कहीं हमको भी लग रहा है ये CYCLIC QUADRILATERAL केस बनाएगा, क्योंकि ऐसा ये कहना चाह रहा है। हो सकता है हम गलत भी हो और हो सकता है हम सही भी हो। ठीक है ना दोस्त। हाँ बन गया तुम्हारा। अब कौन सा एंगल दिया हुआ है, एंगल ए बी सी बराबर 34 डिग्री। ए बी सी, अच्छा ए बी सी इसका चर्चा कर रहा है, ए बी सी ये छोटू, ये छोटू एंगल का चर्चा कर रहा है, ये छोटू एंगल का चर्चा कर रहा है। वेट, अब ज्यादा अच्छा नहीं बनाते। ए बी सी आपका कितना है वो, ए बी सी 34 डिग्री है। एंड और कौन सा है आपका, सी डी बराबर बी डी है। अच्छा देखो ये सी डी किसके बराबर है बाबू, इस बी डी के बराबर है। देखो अगर ए बी डायमीटर है तो तुम हमें बताओ क्या ये एंगल 90 डिग्री होगा? अगर ए बी डायमीटर तो ये क्या होगा, 90 डिग्री होगा। यस सर। और अगर ये 90 डिग्री होगा तो ये वाला वैल्यू क्या होगा बताओ, क्योंकि एक एंगल 90 है तो बाकी दोनों का सम क्या होगा, 90 होगा, तभी तो 90 90 मिलके 180 होगा। यस सर। ये एंगल क्या होगा, 90 माइनस 34 दैट इज कितना आ जाएगा बाबू, 56 आ जाएगा। ये 56 डिग्री आ गया। अब तुम हमें बताओ ए बी सी डी एक CYCLIC QUADRILATERAL है, ए बी सी डी नहीं, ए बी डी सी एक CYCLIC QUADRILATERAL है, यहाँ पे दिया नहीं है, तुम खुद समझ जाओ, 4 पॉइंट है ना, इसलिए ए बी डी सी एक CYCLIC QUADRILATERAL है तो angle A plus angle D कितना होगा, 180 डिग्री होगा। यस सर। तो angle A plus angle D कितना होगा, 180 डिग्री होगा।
और एंगल डी का वैल्यू कितना होगा, 180 माइनस छप्पन, दैट इज कितना, 124 डिग्री होगा। इसका वैल्यू आ गया, ये आपका एंगल डी का वैल्यू आ गया। अब देखो मेरे भाई, अब तुम्हारा एंगल डी आ गया। अब बताओ एंगल बी और एंगल सी में कुछ रिलेशन है क्या? आपको कौन सा एंगल आना है, डी बी सी लाना है। देखो ये वाला एंगल आना है, ये वाला एंगल आना है, उसके लिए समझो बी डी और डी सी बराबर है। इसका मतलब गुरुजी अगर ये थीटा, रुक जाओ, अगर ये तुम्हारा थीटा तो ये भी क्या होगा, थीटा होगा, समझ पाए ना। अब देखो थीटा प्लस थीटा प्लस 124 कितना होगा, 180 डिग्री होगा। यस सर। अब आप यहाँ पे लिख दीजिए, चलिए मैं थोड़ा इसको ऊपर करता ताकि आपको ज्यादा समझ में आए। इन ट्रायंगल कौन ले लें, in triangle B D C theta plus theta plus wait plus 124 बराबर कितना, 180 डिग्री। टू थीटा बराबर घटाओगे तो कितना आएगा, 56 डिग्री आएगा। तो थीटा का वैल्यू कितना आ गया, 28 डिग्री। और एंगल डीबीसी ही तो थीटा है, एंगल डीबीसी ही तो थीटा है तुम्हारा, 28 डिग्री। समझ पाए क्या? तो ऐसे सवाल का जवाब बहुत जल्दी जल्दी ला सकते हैं। देखो मैं तो आपको समझा रहा हूँ भाई, ऐसे ऐसे होगा, और आप क्या करो जल्दी जल्दी टिक टिक लगाते लगाते भाग जाओ, ठीक है ना। चलो आगे देखो, अगले सवाल पे आओ। देखो दोस्त अगला सवाल क्या है, O is the centre of the circle and the arc ABC subtends an angle 120 degree at the centre. अच्छा आर्क एबीसी, देखिए यहाँ पे आर्क चाप का भी चर्चा है। देखो अभी आओ, अभी पहले एक फिगर बना लो, हो गया आपका सर्कल बन गया। आइए बाबू मैं तीन पॉइंट लेता, ए वेट वेट वेट, हाँ ए ए बी सी आर्क ऐसी बनता है, ठीक है ना। ये सेंटर पे कितना बना रहा है, 120 डिग्री बना रहा है। आइए अब हम ए और सी से सेंटर पे ले जाते हैं, ठीक है ना। और देखिए बेटा ये कितना बनाया आपका, 120 डिग्री बनाया, ये 120 डिग्री बना दिया। अब बोल रहा है A B is extended to M. चलो अब मैं ना देवानंद कलम का यूज कर रहा और ए बी को कहाँ तक बढ़ा दिया गया, एम तक। रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, मैं ना इसको स्ट्रेट में बढ़ाता ऐसे। यस सर, अब मजा आएगा सर। ए बी को कहाँ तक बढ़ा दिए हम, एम तक बोला है। चलो यहाँ पे लिख भी दे रहे हैं एम। तो अपने को वैल्यू किसका चाहिए, एम बी सी का चाहिए। उसके लिए भी लगता है फिर से कंस्ट्रक्शन करना ही होगा। यस सर, एम बी सी, और एम बी सी देखो यही तो अपने को निकालना है ना, ये निकालना है। देखो ये याद होगा जब आपको हम सर्कल और सरकमफ्रेंस वाला करवाए थे ना क्लास, तो उसमें डायरेक्ट एक ऐसा सवाल आया था, बढ़ाए नहीं थे लेकिन हम दूसरे तरीका से जरूर कंस्ट्रक्शन करके बताए थे आपको। आइए कंस्ट्रक्शन में क्या करते हैं, देखिए कंस्ट्रक्शन में क्या कर देते हैं समझिएगा। ए और सी को देखो extend A and C to circumference.
और मैं दूसरे कलम से इसको यूज कर रहा हूँ। देखो ए और सी को डॉटेड लाइन पे कर दे रहा, चलो हो गया ना। अब आओ, और मान लीजिए कहाँ ये पॉइंट है जी, आर है। बोलो गुरु जी ए और सी से सेंटर पे भी बना, ए और सी से सेंटर पे भी बना, और ए और सी से सरकमफ्रेंस से भी बना। यस सर, तो बनेगा। अगर ये 120 डिग्री तो ये कितना होगा जी, 60 डिग्री। समझ पाए ना कैसे आया 60 डिग्री? 120 का आधा कितना आ गया बाबू, 60 डिग्री आ गया। ठीक है, अब आइए, और अगर वो 60 डिग्री है तो ये वाला वैल्यू कितना होगा बताओ? अगर वो 60 डिग्री तो ये वाला वैल्यू क्या होगा? क्यों? क्योंकि ए बी सी आर एक CYCLIC QUADRILATERAL है। अब देखिए ए बी सी आर एक क्या है आपका, CYCLIC QUADRILATERAL है, तो angle R plus angle B कितना होगा, 180 डिग्री होगा। Angle B plus angle R कितना होगा बोलिए, 180 डिग्री होगा। अब हमें बताओ एंगल बी का वैल्यू नहीं पता, लेकिन एंगल आर का तो पता नहीं। यस सर, यहाँ से एंगल बी बराबर क्या होगा, 180 माइनस सिक्सटी बराबर, मैं इस सब इसलिए लिख दे रहा था कि आपको समझ में आए, मैं चाहता तो डायरेक्ट भी कर लेता। अब चलिए, मैं ये कितना आ गया बेटा, ये भी आ गया आपका 120 डिग्री आ गया। अब जरा तुम हमें एक बात बताओ, तो बताओ ये वाला एंगल क्या होगा, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल क्या होगा, ये वाला एंगल आपका हो जाएगा गुरुजी, मान लो अगर इसको थीटा मान लो तो लीनियर पेयर से बना दो। मैं तुम्हें एक दूसरा तरीका भी, भी बताऊँगा सर, वो तरीका पहले का ही नहीं बताए हैं। आ गया आपका यही आंसर आ गया 60 डिग्री। ठीक है ना। अब मैं तुम्हें बताऊँ, अभी तुम्हें बताए थे कुछ देर पहले, देखो ए बी सी आर एक CYCLIC QUADRILATERAL है, ए बी सी आर एक CYCLIC QUADRILATERAL है, और ए बी को हम बाहर बढ़ाए हैं, तो ए बी को अगर हम बाहर बढ़ाए हैं तो वहां बनेगा एक्सटीरियर एंगल। तो एक्सटीरियर एंगल क्या होगा, अपने पास वाले को छोड़ के अपोजिट के बराबर होगा। यस सर। अब आइए मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख दे रहा, और डायरेक्ट एंगल आर बराबर एंगल एमबीसी। कैसे? CYCLIC QUADRILATERAL, समझ पाए ना? ये मैं डायरेक्ट लिख दे रहा। एंगल आर किसके बराबर होगा, एंगल, एंगल एमबीसी के बराबर होगा। ये सर अगर वो 60 तो ये भी 60, समझ पाए ना? देखिए ऐसे सवाल में हम कंस्ट्रक्शन करके बनाते हैं, आप चाहेंगे तो वहां पे भी 360 में से 120 घटा के उसका ला सकते हैं आधा, बट मैं उसको नहीं कोशिश, मैं उस पर नहीं जाता, मैं कोशिश करता कंस्ट्रक्ट करने का, ताकि आपको ना हमेशा इसे प्रॉपर्टी दिमाग में आते रहे। पेपर में बार बार कंस्ट्रक्ट करने वाला सवाल आता है, आप घर से कंस्ट्रक्शन करके जाएंगे तभी तो पेपर में कुछ कर पाएंगे, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं मेरे भाई, और आगे देखो, पीछे देखो, पीछे नहीं, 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 यहाँ तुम आगे देखो भाई, आगे देखो सवाल में क्या है, P Q R S T lie in this order, इसी ऑर्डर में लाई हो रहा है, B centre O and T S is parallel to the diameter P R. देखना जब भी ऐसा है तो कहीं ना कहीं डायमीटर का चर्चा होगा। अब आओ, अब आओ, चलो मैं इसको बनाता, एक मस्त फिगर बनाता मैं। हाँ दिख रहा है आप लोग को? यस। आइए एक मैं आपको बहुत मस्त फिगर बनाता और दूसरे कलम से बनाता।
रुक जाओ, तो मैं यही मस्त बनाए थे हैं? हाँ अब मस्त बन गया ना, देखिए तुम हमें टेस्ट करोगे। अब देखो क्या है, if chord T S is parallel to the diameter P R. अब चलो पी आर एक तुम्हारा ये मान लो, रुक जाओ खूनी कलम लेते हैं। अब आओ, देख रहे हो, देख रहे हो, अभी अभी सब बन जाएगा, तुम टेंशन मत। देखो हो गया ना पी आर, यस सर, अरे तो मास्टर हो गए आप इसमें। अभी देखिए P R is parallel to, if chord T S is parallel to the P R. अब चलो टी एस भी बना ही लेते हैं एक, ठीक है ना दोस्त। अभी देखो, अब आओ, ये टी एस को बना दिए, पैरेलल कर दे रहे हैं इसको, रुक जाओ, यस हाँ। अभी देखो मेरे भाई, यहाँ से क्या है तुम्हारा टी एस, वेट रुक जाओ, मैं थोड़ा बैटरी चेक कर लूँ ताकि कितना है इसका बैटरी। हाँ चलो बहुत है, हो जाएगा, हो जाएगा, अपना वीडियो रिकॉर्ड हो जाएगा। अभी देखो मेरे भाई, ये पी आर और ये क्या है तुम्हारा टी एस है। अब देखो if chord T S is parallel to the diameter P R, ये पैरेलल भी है, इसके इस बात का ख्याल रखना है, वो सेंटर है और डायमीटर और तुम्हारा एक, अच्छा पी आर टी एस हो गया, क्यू भी तो बच गया ना, यस सर, क्यू ई पट्टी ले आइए, हो गया। अब देखो ना कौन एंगल दिया हुआ है, if angle R Q T बराबर 58 डिग्री। अब देखो आर क्यू टी कैसे बनेगा, बोले गुरुजी आर क्यू टी ये अगर ऐसे बनाएँगे तो ये बन जाएगा एंगल आर क्यू टी। और देखो दोस्त ये कितना दिया हुआ है, ये कितना दिया हुआ है मेरे भाई, ये दिया हुआ है आपका 58 डिग्री ना। Then find the value of angle R T S, R T S निकालना है, मतलब मेरे को इसको भी ज्वाइन कर, वेट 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 रुक जाओ, अच्छा फिगर बनाते हैं। हाँ यस सर, इसको भी ज्वाइन करिए थे क्योंकि मन कर रहा है ज्वाइन कर देने का, यस सर। अब देखो आर टी एस बताना है अपने को, अपना सारा दिमाग कहाँ कंसंट्रेट होना चाहिए, इस पे, ये वैल्यू लाना है, बहुत आसान है। क्या मैं इसको भी ज्वाइन कर दूं, पीटी को भी ज्वाइन कर दूं? यस सर, अब कर दिए, सबको ज्वाइन कर दिए, पगला दीजिए हम लोग को। देखो तो दोस्त Q R S T, Q R S T, देखो Q wait Q R S T एक बाबू आपका क्या है, ये एक CYCLIC QUADRILATERAL है, ये क्या एक CYCLIC QUADRILATERAL है। तो बताइए एंगल, एंगल क्यू और एंगल एस का सम 180 डिग्री होगा, yes sir. Angle Q plus angle S कितना होगा, 180 डिग्री होगा। यहाँ से एंगल एस बराबर कितना आएगा, 180 माइनस 58 किसके बराबर आएगा बाबू, 122 डिग्री के बराबर। अच्छा जरा एक बात तुम देखो, अगर टी एस पी आर के पैरेलल है ना, टी एस पी आर के पैरेलल है तो एक तुम्हारा ना पता है ट्रेपीजियम बन जाएगा, क्योंकि दो पैरेलल साइड होना चाहिए, अपोजिट साइड इसके पैरेलल होना चाहिए, बाकी दोनों का पता नहीं है। देखो टी एस किसके पैरेलल है जी, पी आर के पैरेलल है। और कोई भी साइक्लिक ट्रेपीजियम हमेशा आइसोसेलेस ट्रेपीजियम होता है। हम क्या बोले, always always cyclic trapezium is isosceles. हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं, चलो इस कलम से लिख दे रहे हैं, याद कर लो, याद कर लो, ये याद करके लेना, cyclic trapezium is always isosceles, cyclic trapezium is always isosceles. अब आइसोसेलेस ट्रेपीजियम क्या होता है, देखो आइसोसेलेस ट्रेपीजियम क्या होता है, मैं आपको ना यहाँ पे सस्ते में बता दे रहा, चलो सस्ता सस्ता फिगर देखो, साइक्लिक ट्रेपीजियम क्या होता है अभी समझना। साइक्लिक ट्रेपीजियम में बाबू अगर ये इसके पैरेलल है ना, ये साइक्लिक ट्रेपीजियम अगर कैसे बनता है, देखो साइक्लिक ट्रेपीजियम के लिए ना, सॉरी आइसोसेलेस ट्रेपीजियम ना, आइसोसेलेस ट्रेपीजियम का मतलब क्या होता है ना, इसके नॉन पैरेलल साइड आपस में बराबर होंगे। सर यहाँ तो नॉन पैरेलल साइड नहीं बोला था बराबर, हम क्या बोले, साइक्लिक ट्रेपीजियम हमेशा आइसोसेलेस होगा, ये बात को याद रखना। देखो आइसोसेलेस ट्रेपीजियम का प्रॉपर्टी पता है क्या होता है, अगर ये थीटा है ना तो ये भी थीटा होगा। Yes sir, yes sir, yes sir, हमको पता है। और अगर ये अल्फा है ना, ये भी अल्फा होगा, ये बात याद रखना। हर ट्रेपीजियम में फॉलो नहीं करेगा, ये हमेशा किसमें फॉलो करेगा जी, साइक्लिक ट्रेपीजियम में। अब देखो तो बाबू ये कितना एंगल आ गया आपका, 122 डिग्री आ गया। अब बताइए तो पी आर एस टी, अब लिख देते हैं P R S T cyclic trapezium है, तो साइक्लिक ट्रेपीजियम क्या बन जाएगा बाबू, आइसोसेलेस बन जाएगा। साइक्लिक ट्रेपीजियम क्या बन जाएगा, आइसोसेलेस बन जाएगा। तो अगर आइसोसेलेस बन गया तो एंगल एस किसके बराबर हो जाएगा, पूरा का पूरा एंगल टी के बराबर हो जाएगा। और एंगल एस का वैल्यू 122 डिग्री है तो एंगल टी का वैल्यू कितना आ गया, 122 डिग्री आ गया। यस सर, अब हमको पता चल गई पूरा एंगल कितना है हो, ये पूरा एंगल कितना है, 122 डिग्री है, ठीक है ना। अब बताओ पी आर के एक डायमीटर भी है, पी आर डायमीटर भी है, पी आर डायमीटर भी है, तो अगर डायमीटर है तो angle in a semi circle is 90 degree. Yes sir, ये भी 90 डिग्री है, तो कौन एंगल 90 डिग्री हो गया जी, ये वाला एंगल 90 डिग्री हो गया। अरे गुरुजी पूरा एंगल 122 डिग्री, जे 90 डिग्री, तो जे कितना होगा, 122 माइनस 90, 32 डिग्री, ऑप्शन नंबर बी। अरे आ गया ना समझ में, हम क्या बोले, आइसोसेलेस ट्रेपीजियम कब होगा, cyclic trapezium is always isosceles trapezium. और अगर एंगल एस 122 डिग्री तो एंगल टी भी 122 डिग्री होगा। और देखो छोटका 90 है तो ऊपर का कितना होगा, 122 माइनस 90। अब देखो ये वाला एंगल कितना होगा, 122 माइनस 90, दैट इज 32 डिग्री। यही तो तुम्हारे सवाल का जवाब है, ठीक है ना। चलो हम यहाँ पे लिख दे रहे हैं angle आर टी एस बराबर 122 माइनस नब्बे दैट इज बत्तीस डिग्री। ठीक है दोस्त, चलो आगे बढ़ते हैं। सारे बात को मैं तुम्हें समझा दिया। अब आओ सवाल नंबर पाँच पे। अब देखो दो सवाल नंबर पाँच तुम्हारा क्या है, A B and D C is CYCLIC QUADRILATERAL, A B C D are produced to meet E and A D is produced to F. देखो ये सवाल इतनी बार आता है ना, ये मैं तुम्हें इसलिए बता रहा ना, ये सवाल इतनी बार आया हुआ, हर बार प्री में मेंस में हर बार आते हैं, फिगर ही नहीं बनेंगे, उटपटांग फिगर बनने लगता है, जबरदस्ती ज्वाइन हो जाता है। <laughs> इसलिए मैं तुम्हें समझा रहा, तुम जाना देखना ना रिसेंट ईयर में कितने ऐसे सवाल आए। मैं देखो अरे गुरुजी तो बार बार ऐसा सवाल आया है। ठीक है आओ देखो, A B C D CYCLIC QUADRILATERAL है और जहाँ पे ठीक है रुक जाइए, मैं पहले ना इसका फिगर बना लेता, मैं इसको अलग पेज में ले जा रहा, ठीक है। आओ मैं पहले एक फिगर बना ले रहा दोस्त, फिर मैं आपको दिखाऊंगा। अब टेंशन मत लो, क्योंकि चिता नहीं नहीं चिंता चिता के समान है ना, मेरे हिसाब से कभी नहीं आपको ये सब चीज करना चाहिए, टेंशन वेंशन। अब देखो एक ऐसे बनाते हैं, फिर हम्म, एक ऐसे बना दिए और एक दोस्त हम ऐसे बना देते हैं, ठीक है ना। हम्म, अब आइए कुछ ना, इसको भी ज्वाइन ऐसे कर देते हैं और इसको भी हम ऐसे ज्वाइन कर दिए। आइए ए बी सी और डी, देखिएगा बोला है ए बी को एक्सटेंड किए हैं तो ए बी को हम बढ़ा दे रहे हैं, ठीक है ना। ए बी को बोला एक्सटेंड किया, अब टेंशन मत लो, मैं इसको एक्सटेंड कर दे रहा, ठीक है दोस्त। अब आइए, और डीसी को भी एक्सटेंड कर दिया है, ठीक है ना। चलो हाँ हो गया। अब देखो थोड़ा मैं इसको मिटा दूं, अच्छा फिगर तुम्हें मैं बोला ना अच्छा फिगर बना के दूंगा, अब टेंशन मत लो। और ये ई पे मिला था, ये किस पे मिला था, ई पे। और बोला है ना एडी, तुम वीडियो को पीछे करके देखो ना, एडी और बीसी को भी बढ़ाया है। अभी आओ देखो एडी और बीसी को बढ़ाते हैं, अब देखिए, ठीक है, देखो मैं पूरा एकदम ब-, मस्त फिगर बनाऊंगा। यस सर, ये तो आप बड़ी शानदार फिगर बना दिए सर। यस सर, ये सारा स्ट्रेट लाइन है दोस्त। देख लिया, मैं फिगर बनाने में भी महारत हासिल कर लिया। अब मेरा पार्ट टाइम नौकरी भी हो जाएगा ये। मैं जा रहा हूँ लिंक, वो क्या कहते हैं, एक आता है ना कौन कौन साइट है, लिंक्डइन, ये सब पता नहीं क्या क्या, डाइन पाइन, वही जाने। <laughs> तो मैं जा रहा हूँ उस पर मैं फिगर जो बनाऊँ, मैं तुम्हें फिगर बना के दूंगा। इधर देखो ये है ना एडी, देखो किससे किसको बढ़ाए थे हम, एडी और बीसी को बढ़ाएँ तो एफ पे मिला, एडी और बीसी को बढ़ाएँ तो एफ पे मिला, और एबी और डी बीसी को बढ़ाएँ तो नहीं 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 नहीं, एबी और डीसी को बढ़ाएँ, एबी और डीसी को बढ़ाएँ तो कहाँ पे मिला, रुक जाइए, ये फोन किसका है, छोड़ दीजिए अभी। अच्छा चलो यहाँ देखो, देख रहे कभी कभी बगल में फोन नहीं रखना चाहिए। <laughs> ए बी और डी सी, हाँ कौन कौन ए बी और डी सी को बढ़ाएँ तो मेरे भाई ई पे मिला। इतना तो हो गया मेरा काम। अब आओ दोस्त, अब समझो, अब हम आपको क्या बता रहे हैं। अब एंगल भी तो दिया हुआ है, नहीं तो भुला ही गए। देख रहे फोन आके मेरे को डिस्टर्ब कर दिया। एंगल एडीसी कितना आपका 78 डिग्री। अच्छा हमें सिखा रिया है। एंगल एडीसी कितना है जी, 78 डिग्री। ये एंगल कितना है मेरे भाई, 78 डिग्री। और देखो दूसरा वाला एंगल तुम्हारा क्या एंगल बीसी, ये तुम्हारा कितना है जी, 52 डिग्री। ये देखो ये कितना है तुम्हारा 52 डिग्री, ठीक है ना। तो बाबू तुमको किसका वैल्यू निकालना है, तुम्हें वैल्यू निकालना है एंगल ए एफ बी का। चलो तुम्हें किसका वैल्यू निकालना है, एंगल ए एफ बी का। ये कितना होगा, ये वाला, इसके बारे में सोचो तो बहुत आसान है, बहुत आसान है। देखो कैसे कैसे बहुत आसान है मेरे भाई। देखो ए बी सी डी एक तुम्हारा CYCLIC QUADRILATERAL है, तो CYCLIC QUADRILATERAL है तो देखो ए बी को जो एक्सटेंड किए हैं तो एक्सटीरियर एंगल बन गया है। ए बी को जो एक्सटेंड किए हैं ना, ये तुम्हारा एक्सटीरियर एंगल बन गया। ए बी को जो एक्सटेंड किया ना वो तुम्हारा क्या बन गया, एक्सटीरियर एंगल बन गया। यस सर, यस सर। और वो अपने पास वाले को छोड़ के अपोजिट के बराबर होगा। तो ये तुम्हारा कितना आ गया बाबू, ये आ गया 78 डिग्री। अब देखो ट्रायंगल बीसीई को देखो, ट्रायंगल बीसीई, ट्रायंगल बीसीई को वॉच करो, ट्रायंगल बीसीई को वॉच करो, उसमें इसी को बढ़ाए हैं, उसमें इसी को बढ़ाए हैं तो एक्सटीरियर एंगल बन गया। तो एक्सटीरियर एंगल बीसीडी, ये वाला एंगल क्या हो जाएगा बेटा, एक्सटीरियर एंगल हो जाएगा। चलो मैं आपको अब खूनी कलम का इस्तेमाल कर दे रहा। देखो इसी, इसी को बढ़ाए हैं तो एंगल क्या बन जाएगा, एक्सटीरियर एंगल, और वो किसके बराबर होगा, वो होगा बराबर दो अपोजिट के सम के बराबर। यही होता है ना एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी ट्रायंगल का। तो बताइए ये वाला एंगल बेटा कितना आ जाएगा, 78 प्लस 52 कितना आ गया, 130 डिग्री। ये वाला एंगल आ गया, ठीक है ना। और बताओ ये जो 130 है तो ये कितना होगा बोलो, क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन है ना, बी एफ एक स्ट्रेट लाइन है, तो यहाँ पे हम लिख दे रहे हैं ये कितना कैसे कैसे आता है, 78 प्लस बावन एक सौ तीस डिग्री। अब देखो, अब हमें बताओ बी सी एक बी एफ तुम्हारा एक स्ट्रेट लाइन है, बी एफ एक स्ट्रेट लाइन है, मैं पूरा बात लिख दे रहा, बी एफ एक स्ट्रेट लाइन है, अगर वो स्ट्रेट लाइन है तो ये डेढ़, ये 130 है तो कितना होगा, 50 होगा। यस सर, तो ये वाला एंगल कितना होगा, 180 माइनस 130 कितना आ गया जी, 150 डिग्री आएगा। यस सर, अरे रे रे, sorry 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 sorry, देखो संगति का असर, तुम्हारे साथ रहते रहते हमारे भी कैलकुलेशन खराब हो गए। नहीं भाई, 180 माइनस 130 कितना हो गया, 50 डिग्री हो गया। ये वाला एंगल मैं देवानंद कलम से लिख रहा, ये कितना आ गया, 50 डिग्री। अब बताओ ये वाला एंगल, अब देखो ट्रायंगल डी सी एफ में, ट्रायंगल डी सी एफ में एफ डी को बढ़ाए हैं तो एक्सटीरियर एंगल बन गया, तो ये जो 78 डिग्री है वो किसके बराबर होगा, 50 प्लस एंगल एफ के बराबर होगा। तो ये वाला एंगल क्या होगा, 78 माइनस 50, 28 डिग्री। डेट इज, देखो तो कोई ऑप्शन है क्या, yes sir, option number A. समझ पाए क्या? अब आओ, अब मैं तुम्हें दोबारा समझा दूं सर क्या क्या किया, हमको कुछ नहीं समझ में आया। देखो मेरे भाई, देखो एंगल डी पहले एक्सटीरियर एंगल सीबीई के बराबर होगा, सीबीई के बराबर होगा। अब देखिए कैसे, क्योंकि एक्सटीरियर एंगल है और CYCLIC QUADRILATERAL का ये प्रॉपर्टी होती है, 78 डिग्री होगा। अब 78 प्लस 52 कितना होगा, 130, तो एक्सटीरियर एंगल बीसीडी के बराबर होगा। अब देखो वो 130 है तो ट्रायंगल डीएफसी में वो एंगल कितना 50 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि 180 डिग्री होगा। अब बताओ ट्रायंगल डीएफसी में एफडी को बढ़ाए हैं तो एक्सटीरियर एंगल बनेगा वो 78 डिग्री है, तो पास वाले को छोड़ के दो अपोजिट के सम के बराबर होगा, एक 50 है तो दूसरा कितना होगा 78 माइनस 50 डेट इज 28 डिग्री। समझ पाए क्या? जाइए ऐसे सवाल को ढूंढ के ठोक डालिए और कैसे सवाल बनता है उसका कल्याण कीजिए भाई, ठीक है ना। आइए इस वीडियो के आखिरी सवाल पे आइए। अब आखिरी सवाल आ गया, मैं भी जाके पानी पीऊंगा, उस समय समय पढ़ा रहा भाई, देख लेना बैटरी कितना बचा है, 12% बचा है भाई, जल्दी जल्दी करो। देखो A B and C D are two chords in a circle with centre O and A D is a diameter. A B and C D produce meet at point P outside the circle if angle A P T बराबर this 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 that that that. चलो सबसे पहले तो एक फिगर बना लेते हैं और ए डी डायमीटर है वो भी बना लेते हैं ना जी। गुरुजी इतना बात तो आप कर ही लीजिए। आइए मैं देवानंद कलम का इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है दोस्त। अब देखो एडी तुम्हारा डायमीटर है तो पहले एडी डायमीटर बना लो, फिर देखेंगे बाद में क्या क्या होता है। एडी डायमीटर है, अब बोल रहा है एबी और सीडी दो कॉर्ड हैं, तो चलिए एबी को ऐसे बना देते हैं, रुक जाओ, अच्छा अच्छा फिगर बनाते हैं हम लोग, प्रण लिए हैं ना हम लोग, लिंक्डइन पे जॉब भी करने वाले हैं ना फिगर बनाने के लिए। चलिए वेट, देखिए थोड़ा सा इधर उधर हो गया, हाँ फाइनली सुधर गया। अरे बाप रे, इधर देखो क्यों अभी तुमको पता चलेगा हम ऐसा फिगर क्यों बना रहे हैं, क्योंकि इसमें एक्सटेंड करना है, क्योंकि इसमें क्या करना है, एक्सटेंड कर कर मिलाना भी है। अब देखो ए बी को बोला है ना, ए बी को बढ़ाते हैं, ए बी एंड सी डी को प्रोड्यूस करके ए बी को बढ़ाएंगे तो बी वाला बढ़ेगा, सी डी को बढ़ाएंगे तो डी वाला बढ़ेगा। कहाँ मिल रहा है जी, पी पे मिल रहा है। चलो मैं इसको ऐसे ऐसे चलो खूनी कलम से बढ़ाता, ठीक है ना दोस्त। हाँ। चलो बढ़ा दिया मेरे भाई। जैसे बढ़ाया तो बताओ किस पे मिला, पॉइंट पी पे मिला। यस सर। और एंगल एपीडी कितना मेरे भाई, 25 डिग्री है। चलो मैं देवानंद कलम का इस्तेमाल कर रहा, और ये कितना है आपका, 25 डिग्री है। और एंगल डीएपी कितनी है, वो डीएपी इधर है, और ये कितना है मेरे भाई, 39 डिग्री। अच्छा ओ सेंटर भी है ना, ओ को सेंटर भी बना ही दो। Then find the value of angle CBD. अच्छा सीबीडी के लिए फिर मस्त फिगर बनाना होगा। चलिए मैं इस बार ना इसका यूज कर रहा हूं, उन्हीं कलम का। सीबीडी, यस सर। क्या सर आप शानदार चित्रकार बन गए। सीबीडी इसका वैल्यू लाना है ना। आओ देखो कैसे आएगा। पहले तो तुम ये देखो, एक चीज तो तुमको मिल गया, देखो बीडी एक चीज तो मिल गया तुमको। रुक जाओ मैं जरा इनका मैसेज देख लूं। अच्छा ये गलती से कॉल कर गए थे। अभी देखो बीडी, बीडी तुम्हारा एक तुम्हारा लाइन है, देखो बी और डी एक लाइन है। अब देखना बीडी से देखो बी और डी से ए को भी मिला है और बी और डी से सी को भी मिला है, और दोनों क्या है जी, सरकमफ्रेंस पे। फिर से सुनो, बी और डी से ए पे भी मिला है और बी और डी से सी पे भी मिला है, और दोनों सरकमफ्रेंस पे, तो दोनों एंगल बराबर हो गए। यस सर, और दोनों एंगल बराबर हो गए, इसी को बोलते हैं angle in the same segment. तो दोस्त ये भी कितना आ गया, 39 डिग्री आ गया। कैसे, कौन से प्रॉपर्टी से, सेम सेगमेंट वाला प्रॉपर्टी से, ठीक है ना। ये भी कितना आ गया आपका, 39 डिग्री आ गया। अब दोस्त तुम जरा एक बात बताओ, इन ट्रायंगल सीबीपी ढूंढो, इन ट्रायंगल सीबीपी, चलो इसको थोड़ा मैं ऊपर करता हूँ ताकि अब कोई यूज नहीं रहा इन सब का, अपने दुनिया से, अपने सवाल से अब कोई वास्ता नहीं रहा उसका। In triangle CBP, in triangle CBP देखो पीबी को बढ़ाए हैं, सीबीपी में पीबी को बढ़ाए हैं, तो ये तुम्हारा एंगल बन गया एक्सटीरियर एंगल। चलो रुक जाओ, दूसरे कलम से करते रहा ताकि आपको ज्यादा समझ में आए। ये तुम्हारा क्या बन गया, एक्सटीरियर एंगल। तो एक्सटीरियर एंगल एबीसी बराबर क्या होगा, दो अपोजिट के सम के बराबर होगा। उनचालीस प्लस पच्चीस कितना होगा हो दोस्त, 64 डिग्री। देखो सीबीपी में पीबी को बढ़ाया तो वो क्या बन गया, एक्सटीरियर एंगल, जो अपने पास वाले को छोड़ के दो अपोजिट का सम होगा, वो कितना आ गया, 64 डिग्री आ गया। अब देखो एडी डायमीटर है, और अगर एडी डायमीटर है तो बताओ ये पूरा एंगल कितना बनेगा, 90 डिग्री बनेगा। रुक जाओ, एक अच्छे से तुमको बना दे रहे हैं। यस सर, ये पूरा एंगल कितना बनेगा, 90 डिग्री। अब यहाँ पे लिख दे रहे हैं, अगर एडी तुम्हारा डायमीटर है अगर एडी तुम्हारा डायमीटर है तो एंगल ए बी डी बराबर कितना आएगा दोस्त, 90 डिग्री आएगा। अब देखो तो देयरफॉर एंगल सी बी डी बराबर क्या होगा, देखो पूरा एंगल वो पूरा का पूरा 90 है, ई पट्टी वाला कितना है 64 है, तो ई पट्टी वाला कितना आएगा 90 माइनस चौसठ छब्बीस degree, that is option number B. हो गया आंसर आ गया, लिख दे रहे लिख दे। देखो पूरा एंगल 90 है तो 90 माइनस इधर वाला एंगल कितना है वो 64 डिग्री, तो 90 माइनस चौसठ कितना होगा 26 डिग्री। यही तुम्हारे सवाल के जवाब है, समझ पाए क्या? इस प्रकार यही आपके वीडियो का आखिरी सवाल था और मैं आपको पूरा का पूरा समझाने में सक्षम रहा। क्या होता है alternatesegmenttheorem, कैसे, नहीं नहीं ऑल्टरनेटिव वो तो दूसरा वीडियो था ना, ये था तुम्हारा CYCLIC QUADRILATERAL, कैसे क्या CYCLIC QUADRILATERAL में सवाल को बनाते हैं, कैसे क्या करते हैं, तुम्हें एक एक चीज बता दिया गया, समझ पाए क्या? और बैटरी बच गया 9% और हमारा बैटरी भी हो गई जी डाउन, तो हमें भी लेना चाहिए विदा, हमको भी होने चाहिए डिक्रीज, समझो। देखो ये जो सीरीज चल रहा है ना, इसमें जहां जहां आपका डाउट है ना वो सब वार करके आपका ठीक कर दिया जा रहा है। आप देखिए अपने दोस्तों को बोले भाई आओ देखो मजेदार एक चैनल मिला है जहाँ पे जो जो हमें समस्या है गुरुजी वही आगे करवा देते हैं, ठीक है ना। और एक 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 एग्जाम्पल पे देखो, एक एक थ्योरम पे मैं तुम्हें सात सात सवाल आठ आठ सवाल करवा दे रहा ताकि तुम्हें मजा आए, जाए पेपर में जाए ढूंढे, अगर कोई नहीं सहारा तो हम सहारा है ना, मैं तुम्हें सारे का सारे सवाल करवा दूं। जाओ अगर कम समझ में तो वीडियो को दोबारा देखे तिबारा देखे, समझ में तो आ ही जाएगा। देखो कमजोर और तेज बनने में प्रैक्टिस का फासला है। कमजोर बच्चा अगर काफी प्रैक्टिस कर लेगा तो तेज के बराबर हो जाएगा, और तेज बच्चा प्रैक्टिस करना छोड़ देगा तो कमजोर के बराबर हो जाएगा, समझ रहे हैं ना। तो ठीक है, मिले फिर अगले वीडियो में, अगले वीडियो में मिलते हैं और एक बहुत मस्त कॉन्सेप्ट लेके आते हैं और आपसे फिर रूबरू होते हैं, ठीक है जी। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।